Invalid action code at host का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। और अगर ये error message आता है तो इसको रिजोल्व करने के लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं वो हम आपको थोड़ा सा बता देते हैं। ऐसा error message तब आता है जब आप जो कोड है, जो भी एक्शन कोड है, वो आप टाइप करने में कोई गलती कर देते हैं या कोई गलत कोड या गलत कमांड आप टाइप कर देते हैं, तो ऐसा तब आता है। यानी कि it seems like you have encountered an error message related to an invalid action code at host. This message typically indicates that the action you are trying to perform is not recognized or supported by the system you are interacting with. With यानी कि जिस सिस्टम के साथ आप इंटीग्रेट करना चाह रहे हैं उस पर ये कोड जो है वो सही नहीं है, यानी कि हो सकता है आपने गलत कोड डाला हो। और इसके लिए कुछ स्टेप्स हैं जो ट्रबल शूटिंग के आप कर सकते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप डबल क्लिक करिए अपने एक्शन कोड पर और इंश्योर करिए कि जो आपने कोड या कमांड डाला है उसमें कोई टाइपोज यानी कि कोई टाइपिंग एरर तो नहीं है या कोई फॉर्मेटिंग एरर तो नहीं है, यानी कि जो कोड है वो पूरा आपने सही से डाला है, ये एक बार आप चेक कर लीजिए। उसके बाद सिस्टम की जो कंपेटेबिलिटी है कि ये सिस्टम जो है जिससे आप इंटीग्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं वो कंपेटेबल है या नहीं है। इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंटेशन जो इसके लिए चाहिए होता है उसको एक बार रिव्यू कर लीजिए, यानी कि इसके बारे में पढ़ लीजिए कि ये किस तरीके से होता है, या कोई आपके पास इसका यूज़र मैनुअल है तो उसमें एक बार देख लीजिए। और इसके बाद भी अगर आप नहीं होता है ये आपसे तो आप कस्टमर सर्विस में एक बार संपर्क कर सकते हैं, यानी कि कस्टमर सपोर्ट का नंबर जो है आपके इस डिवाइस पर या इस डिवाइस का जो यूज़र मैनुअल है उस पर दिया गया होगा, वहाँ से आपको इसके बारे में और अधिक सहायता जो है मिल जाएगी और वो आपकी इसमें मदद कर पाएंगे।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब hindi और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।